अगर आप एक डिजिटल क्रियेटर हो या फिर इडिपेंडेंट कोच हो तो डेफिनेटली आप जब अपने टुटोरियल बनाते होंगे तो आपको स्क्रीन पर लिखने की जरूरत पड़ती होगी सेम जैसे मैं अभी अभी अपनी स्क्रीन पर लिख पा रहा हूं जिहां आप यह सब कुछ कर सकते हैं अगर आपको यहां पर ऐसे मा करके बताओ कि देखो OBS का आइकन कुछ ऐसा होता है और जब आप OBS को ओपन कर लेते हो तो इस टाइप का कुछ इसका एक लेआउट होता है जैसे कि मैं OBS सॉफ्टर की नॉलेज रखता हूं और अगर इस समय पर मु इस तरीके से एडिट विंडो के बारे में डॉक के बारे में या फिर हम बात करें डिस्प्ले कैप्चर के बारे में या फिर इस साउंड के आउडियो के बारे में आपको इस तरीके से लिख कर एक्स्प्लेइन कर पाऊंगा तो डेफिनेटली यह सॉफ्ट्र आपके लिए बहुत ही ज्यादा useful है या फिर अगर आप किसी chrome पर किसी feature किसी website को explain कर रहे हैं और इसके website के features को explain करना चाह रहे हैं तो ये software आपके लिए बहुत useful होगा जी हाँ आप ये जो बार देख रहे हो ये ही बार के बारे में बात कर रहा हूँ epic pen download करने के लिए आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा और google पर search कर लीजिए epic pen और जैसी आप इसको search करोगे आपको first option जो मिल रहा है वही website पर आपको जाना है download for free पर click कर देना है तो यह पर दो version है basic version और pro version pro version की need actual में हमें है ही नहीं क्योंकि हमें कोई line circle बनाना ही नहीं है हमें कोई multiple color की ज़रूत ही नहीं है तो आप simply एक basic version को ही download कर लीजिए और इसको ok करके download करना start हो जाएगा देखे यह epic pen का exe file download हो चुकिए इस पर double click करकर आप इसको installation के लिए proceed करिए accept an agreement next install बहुत छोटा सब setup है बहुत easily install हो जाता है आपको active करने के लिए बोलेगा आप कुछ भी नहीं करिएगा start free tile पर click कर दीजिएगा और इसको close कर दीजिएगा आपको यह website पर redirect करेगा website को आप कर देना मिनिमाइज और इसको finish करके जैसी आप epic tool को install कर लेंगे तो यहाँ पर आप windows में यह arrow देख रहे यहाँ पर देखिए आपको epic tool का icon मिल जाएगा जो की यह रहा इस पर आप click करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपका open हो गया अब मैं आपको epic tool को explain करता हूँ कि इस epic tool में आपको क्या-क्या चीजे मिलती है तो सबसे पहला option जो आप यह देख रहे हो यह eye option जो है इस option का meaning है कि अगर आपने इस पर click करा तो यह epic tool जो बड़ा सा आपको tool दिख रहा है वो गयाब हो जाएगा इसके साथ-साथ आप जो भी लिख रहे हो वो भी गयाब हो जाएगा जैसी आप इस पर click करोगे वो वापस आजाएगा तो यह eye option का आप use कर सकते हैं अब जिसे जो भी मैने दो चीजे लिखी हुई है इसे मैं जो हटाना है तो मैं delete option पर click कर दूँग तो यह delete हो जाएगा इसके बाब में अगर मैंने यहाँ पर pencil को select करके रखा हुआ है तो मैं यहाँ पर लिख रहा होँगा बट अगर मुझे किसी software पर click करके दिखाना है तो उसके लिए मुझे यह arrow button पर click करना होगा और जब तक कि यह arrow button पर click है तब तक यह आपका as a normal mouse work करेगा बट जैसी आप इस पर pencil से click करेंगे तो definitely यह आपका ऐसे writing skills वाला point बन जाएगा अब इसके अलावा अगर आप देखेंगे line, circle और यह सब के लिए आपको pro version पर जाना पड़ेगा अगर आपको अलग-अलग चीज़ चाहिए तो मैं आपको recommend करूँगा इसके pro version को buy करने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है क्योंकि circle, line और यह सब draw करने के लिए आपको बहुत सारे ऐसे free software's मिल जाते है तो क्यों इस पर खर्च करें यह software की beauty ही यही है कि आपको desktop पे अगर कुछ लिखना है तो उसके लिए software को use किया आता है अब इसके बाद में आते है eraser पे तो जैसे आपने आपके कुछ भी लिखा हुआ है तो एक stroke में आपने जो लिखा है मतलब एक continue pen से जो लिखा हुआ है उस पर आप अगर क्लिक करेंगे तो वह गया भते जाएगा जैसे मेनी तीनो मोटर पतला कर सकते है एक चीज अच्छी मुझे जो दिखी यहां पर क्यूंकि epic pen tool support करता है pressure sensitivity को मतला अगर lightly आप अगर कोई pen चलाओगे जैसे मैंने यहां पर एक lightly हलका सा हाथ रखके मैंने pen चलाया और अगर मैं ताकस से लगाँगा तो यह मोटी होती जाएगे line तो यह pressure sensitivity को भी handle करता है software में इसके option दिया होता है अब जैसे यहां पर suppose मैंने अगर चार पार चीज़े लिख रखी है one two three four और पांच को लिखने में मैंने गडबड़ी कर दिया तो मैं इस backspace से यह गायब कर सकता हो तो देखिए इसका use up ऐसे कर सकते है इसके अलावा यह जो fourth option जो इसके अलावा जो यह है about setting और यह सब के एफिक तूल के setting में अगर आप जाओगे तो basically बहुत simple सी setting में कोई ज़्यादा करने के आपको ज़रूरत नहीं है तो यहां पर आप color select कर सकते तो effect tool के pro version में आपको ज़्यादा colors मिलते है और basic version में कम color मिलते है तो basic version मुझे लगता ह है कि more than sufficient है कि इससे अधा color के requirement आपको होगी ही नहीं तो basically यहां पर आप top five में चार color दिखा सकते है उसके बाद में आप one by one color को select कर सकते है तो यह था basic overall epic tool का हां अगर आप इस tool को इस tool को अगर आप side में रखे तो ज्यादा बहतर रहेगा क्योंकि बीच में बड़ा काफी बड़ा सा दिखता है और जिसने में आपने आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है delete press कर दीजिएगा और इस icon को close कर दीजिएगा ताकि जो भी यहां पर है अगर आप as a educator इसको यूज करते हैं और इस पे screen पे आप जो भी लिखते हैं तो यह as a PDF document save नहीं हो पाएगा जैसे usually notpad और in softwares में होता है तो basically software का use ही है कि आपको किसी runtime application पे runtime application पे अगर कुछ explain करना है तो आप इसको इस तरीके से use कर सकते है इसी के साथ साथ आपको एक औ digital panel है और इस digital panel में आप वीडियो चलाते हैं और वीडियो चलाते समय कुछ लिख नहीं पाते या फिर web browsing करते समय कुछ लिख नहीं पाते तो आप easily अपने monitor को अपने system को अपने panel से connect कर लीजिए panel से connect करने के बाद में आप epic tool के थूरू अपनी website पर भी आप लिख पाएंग में यह options available नहीं होता तो आशा करता हूँ इस video के थूरू आपके सारे doubts clear हो जाएंगे और आज से आप अपने video को more attractive बनाने के लिए epic tool का use करेंगे pro version पे epic tool के जाने की बिल्कुल भी जरूरूत नहीं है basic version में वो सारी ही चीज़े आपको मिल जाती है इसके अलावा अगर आप जैसा कि आप देख पारे है अगर आप इस तरीकी का वीडियो बनाना चाहते है तो इस तरीकी के वीडियो बनाने के लिए आपको सिर्फ वर सिर्फ epic tool और OBS की मदद से ऐसा unique tutorial आप बना सकते है इसमें आपको कोई भी पैसा खर्च करने की जरूद नहीं ग्लास बोर्ट सेट अप लेने की जरूद नहीं है simply आपका काम हो जाएगा अब इभी टूल को यूज करने के लिए एक hardware की जरूद डेफिनेटली पड़ेगी वो है आपका pen tap तो ऐसा या तो आप ऐसा graphic pen tap लेना चाहते हो जिसमें display दिखाई दे रहा हो वैसा कुछ ले लीजिए या फिर आप simply नॉर्मल जो आपके वेकॉम के और इंटियॉस के जो basic pen tap आते है दो से तीन हजाब रुपे के वो भी आप ले सकते है मैंने description में हर एक device की link दे रखी है तो definitely अगर आप buy करना चाहो तो आप महाँ जाकर buy कर सकते है इसके अलाव अगर आपके मुझे कोई भी doubt है तो आप मुझे directly connect कर सकते है edus underscore akash मेरा instagram handle है आज जा करता हो कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप इस tool को use करेंगे use करने के साथ साथ एक चीज़ को मत भू अगर आप भी अपना dream studio setup करना चाहते तो इस number पर हमसे call करिए हम आपको best best studio setup करने मदद करेंगे thank you so much for watching